नमस्कार। गोवा में आयोजित डिजिटेक कॉन्क्लेव में आपका स्वागत है और हमारे साथ जो मेहमान मौजूद हैं उनको किसी परिचय की ज़रूरत नहीं, वो किसी परिचय के मोहताज नहीं है। राजस्थान सरकार में राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के मिशन निदेशक श्री जितेंद्र सोनी जी हमारे साथ मौजूद। सर, बहुत स्वागत है आपका गोवा में।
शुक्रिया, thank you so much.
Sir, सबसे पहले तो आपसे जानना चाहेंगे कि इस तीन दिवसीय कार्यक्रम में आपको आकर सम्मिलित होकर कैसा महसूस हो रहा है?
मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। दरअसल अभी मैंने दो सेशन सुने हैं, दोनों सेशन में हमारे पूरी देश के अलग-अलग राज्यों से जो उस चीज़ के अंदर जो इतना स्किल्ड हैं, एक्सपर्टीज़ रखते हैं, जिनका बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है, वो लोग यहाँ अपनी बात रख रहे हैं। दो सेशन में जैसे पहला टेक्नोलॉजी का सेशन था जिसके अंदर सिक्योरिटी, प्राइवेसी इनके ऊपर बात हुई। अभी जो दूसरा सेशन अभी जो चल रहा है, इसके अंदर भी किस तरीके से हम टेक्नोलॉजी का यूज़ करके लोगों की लाइफ को ईजी कर सकते हैं, इस पर बात चल रही है। मुझे पूरा यकीन है कि तीन दिन का ये जो कॉन्क्लेव है, ये डेफिनेटली आई ओपनर होगा, बहुत सारी चीज नई चीज़ें लेकर आएगा।
मैं सर आपके विचार जानना चाहता हूँ कि सरकारी विभागों को टेक्नोलॉजी का किस हद तक प्रयोग करना चाहिए और टेक्नोलॉजी का क्योंकि दुरुपयोग भी होता है तो क्या सावधानियां बरतनी चाहिए सरकारी विभागों को?
जहाँ तक आपने कहा कि इसका इस्तेमाल करने से आ, मुझे ऐसा लगता है कि बहुत सारी चीज़ें हमारी कई बार मैन पावर जो है वो रिपीटेटिव चीज़ों को कागज़ पे जब लेती है तो उससे बचने के लिए अगर हम टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं तो वो बहुत ही फ़ायदेमंद है डेफिनेटली, क्योंकि आपने एक बार डेटा फीड किया, आप उसका उसको यूज कर सकते हैं, डेटा सिंक हो सकता है, डेटा को टाइम टू टाइम एनहांस किया जा सकता है, उसमें वैल्यू एडिशन की जा सकती है। इसलिए बहुत सारी ऐप्स काम करती हैं। फिर क्या है कि इंसानी जो याददाश्त है उसकी अपनी एक सीमा है, तो ऐसे कंडीशन में टेक्निक के यूज़ से आप डेफिनेटली अपना जो भी विभाग है जिसमें आप काम कर सकते हैं, कर रहे हैं, उसमें फ़ायदा मिलता है। पर जहाँ तक इसकी आपने एक सवाल के साथ जो दूसरी चीज़ पूछी कि अगर इसका जो बहुत ज़्यादा अगर इस्तेमाल होगा तो क्या चीज़ है, मुझे ऐसा लगता है कि कोई भी ऐसी मशीन, कोई भी ऐसी चीज़ इस लेवल तक कभी भी ना तो कॉम्पिटेंसी में आनी चाहिए और ना मुझे लगता है कि कभी आ पाएगी जो ह्यूमन को रिप्लेस कर पाए। तो अब जैसे एक डॉक्टर है, जो डॉक्टर का जो इमोशनल जो टच है या डॉक्टर जिस तरीके से पेशेंट से बात कर सकता है, वो कोई भी मशीन कभी नहीं कर सकती है। वो डॉक्टर की मदद के लिए उसके सारे पास सॉफ्टवेयर हो सकते हैं, उसके रजिस्ट्रेशन, उसके डायग्नोज रिपोर्ट, ये सारी चीज़ें उसके पास आ सकती हैं। पर जो डॉक्टर है वो जब पेशेंट सामने होता है और जब वो बात करता है तो डेफिनेटली उसका, उसका जो तरीका है, उसका जो रिजल्ट है, जो उसका फील है, वो अलग होता है।
एक आखिरी सवाल आपसे पूछना चाहूँगा, जिस विभाग के आप मुखिया हैं, जिसकी जिम्मेदारी आपको दी गई है, काफ़ी बड़ी उपलब्धियां हैं और पूरे देश में राजस्थान के जो स्वास्थ्य विभाग है वो मैं कहूँ तो टॉप स्टेट्स में है टेक्नोलॉजी अडॉप्शन के मामले में, चाहे वो आपका आशा सॉफ्टवेयर हो, चाहे वो आपका इवन सॉफ्टवेयर हो, तमाम ऐसे जो इनिशिएटिव्स हैं, तो इनका, इनको स्केलेबल कैसे बनाया जाए और इनसे ज़्यादा से ज़्यादा लाभ district और तालुका लेवल पर कैसे लिया जाए, इस पर कुछ विचार चल रहा है सर?
जैसे आपने जो खुद ने नाम लिया आशा वाला, और इस कॉन्क्लेव में आने का हमारा मकसद यही था कि हम पीसीटीएस को जो आशा के स्तर तक लेकर आए हैं उसके एक्सपीरियंस आपसे साझा करें।
आ, ये बात आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि जितना ज़्यादा हमारी जो information है, दरअसल क्या है जो प्राइमरी data है वो जो लोग डालते हैं वो गांव में काम करते हैं, बिल्कुल नीचे के स्तर तक। अगर हम कोई भी टेक्नोलॉजी को वहाँ तक लेके जाते हैं, उनको सेंसिटाइज करते हैं, उनको ट्रेनिंग देते हैं और वहाँ से अगर कोई चीज़ें इनपुट के तौर पे हमारे पास आती हैं तो ऊपर के लेवल पर आपको एनालाइज करने में, पॉलिसी बनाने में बहुत आ, मदद मिलती है। राजस्थान ने इस दिशा में बहुत अच्छा काम किया है। जैसे पीसीटीएस की मैं बात कर रहा था, इसके अंदर जितनी भी आरसीएच एक्टिविटीज़ हैं, चाइल्ड हेल्थ है, मैटरनल हेल्थ है, उसके लिए आशा एक बड़ा महत्वपूर्ण योगदान देती है। और अब आशा अगर पीसीटीएस ऐप को यूज करती है, राजस्थान में लगभग तिरपन चौपन हज़ार आशाएं काम करती हैं। आप सबके नाम नंबर याद नहीं रख सकते, बट जैसे ही आप ऐप ओपन करते हैं तो जैसे मैं एडमिन क्रेडेंशियल्स रखता हूं तो मुझे किसी भी district के, किसी भी ब्लॉक के, किसी भी ग्राम पंचायत के, स्वयं ग्राम पंचायत या उसका भी कोई काम है, वहां पर अगर किसी से भी कोई आशा काम करती है, उससे कांटेक्ट करना है, उससे पूछना है, उसकी अचीवमेंट देखनी है, तो ऐप से पॉसिबल हो जाता है। तो डेफिनेटली ये बहुत ही फायदेमंद चीज़ है।
इन तमाम जानकारियों को हमसे साझा करने के लिए बहुत धन्यवाद। आप हैं जितेंद्र सोनी जी और ETDIGITECH के तमाम पहलुओं पर क्या चर्चाएं हो रही हैं और यहाँ से जुड़ी जानकारी के लिए ET Government के साथ जुड़े रहिए। मैं हूं अर्पित गुप्ता।